Hello students of 7th class. Today we will complete the remaining lesson number 2 of SST. Okay. Now page number 15. There is a topic economic condition के बारे में हम पढ़ेंगे यहाँ पे। The economic condition of the kingdom as well as that the common people were quite well, यानी कि राज्य की और लोगों की जो आर्थिक स्थिति थी वो काफ़ी अच्छी थी। Agriculture was main occupation of the people का, लोगों का जो मेन ऑक्यूपेशन वो एग्रीकल्चर था। There were proper arrangements for irrigation and agriculture thrived, यानी कि इरिगेशन के एग्रीकल्चर के बहुत प्रॉपर अरेंजमेंट्स थे वहाँ पर पे, वहाँ पे। Wealthy land owners paid their taxes to the officers, जो लैंड लैंड ओनर्स होते थे वो अपने ऑफिसर्स को टैक्स पे करते थे। Trade both inland and external flourished, there was no fear of thieves and robbers on the road, यानी कि वहाँ पे चोरों का कोई भी डर नहीं था रोड्स पे, ना चोरी करने का था। ट्रेडर्स और जो मर्चेंट थे वो फ्रीली आज़ादी से घूम सकते थे। कमर्शियल जो रिलेशनशिप था वह developed with many other countries, दूसरे देशों के साथ उनका डेवलप हो गया कमर्शियल रिलेशनशिप, जैसे कि with South East Asian countries के साथ। Traders and merchants enjoyed a high status in the society, जो ट्रेडर्स और मर्चेंट थे उनका जो स्टेटस था वो हाई था सोसाइटी में। They had built their own guild which was known as Manigram, Manigramam, यानी कि उन्होंने अपना एक खुद का गिल्ड बिल्ड गिल्ड बिल्ट किया जो कि मनीग्राम, मनीग्रामम के नाम से जाना जाता था। आगे टॉपिक आता है सोर्स ऑफ रिवेन्यू। रिवेन्यू क्या होता है? आय, यानी कि जो राजस्व होता है उसका सोर्स क्या था। In the Chola administration two main sources of revenue were, Chola administration में टू मेन सोर्सेज थे, कौन कौन से? एक तो प्रोड्यूस ऑफ लैंड यानी कि लैंड भूमि का उत्पादन, और दूसरा टैक्सेस ऑफ ट्रेड यानी कि व्यापार से जो टैक्स मिलता था वो। The village assembly were interested with the job of collection, job of collection of taxes and revenue, यानी कि जो गांव की असेंबली थी उन्होंने, जो गांव की असेंबली थी उसको सौंपा गया था क्या ये काम कलेक्शन का, टैक्स का और रिवेन्यू का जो कलेक्शन था उसका काम गांव की असेंबलीज को सौंपा गया था। Out of the revenues collected a huge sum was spent on public welfare services such as construction, construction of irrigational canals, tanks, dumps, dams, ponds, well etcetera, यानी कि जो रिवेन्यू से कलेक्ट होता था उसका एक बड़ा भाग किस पे स्पेंड होता था? पब्लिक वेलफेयर पे। जैसे कि इरिगेशन के लिए कोई भी कंस्ट्रक्शन करना है, लाइक कैनल्स हो गया, टैंक्स हो गया, डैम्स हो गए, पॉन्ड्स, इस तरीके से जो सैलरीज होती थी ऑफिशियल एंड द आर्मीज की वो पेड होती थी कहाँ से? स्टेट ट्रेजरी से, राज्य के खजाने से।
Many magnificent temples were also built during the Chola period के दौरान बहुत सारे मैग्निफिशेंट टेम्पल्स भी बनाए गए थे। आगे आता है रिलीजियन बिलीफ यानी कि धर्म में विश्वास। The Chola rulers followed a liberal policy of religion की पॉलिसी थी वहाँ पे, यानी कि कोई भी किसी भी धर्म को मान सकता था, उनको आज़ादी थी। Shaivism enjoyed special patronage the Chola rulers built a large number of temple Chola rulers ने अनेक टेम्पल्स बनवाए जो कि किसको डेडिकेट थे? लॉर्ड शिवा को, ठीक है। आगे आता है आर्ट एंड आर्किटेक्चर के बारे में पढ़ेंगे। The Chola rulers made great contribution to art and architecture. Chola rulers के उन्होंने ग्रेट यानी कि महान बड़े बड़े कंट्रीब्यूशन किए थे आर्ट और आर्किटेक्चर में। उन्होंने क्या temple, they built temples according to some basic plan, यानी कि कुछ बेसिक प्लान के अंडर में उन्होंने टेम्पल्स बनवाए। There was some distinction from the North Indian style में थे जो कि the chief features of the Chola temple is, यानी कि जो चीफ फीचर्स थे चोला टेम्पल के वो विमाना और टावर थे। They placed the temple is an enclose courtyard में उनको प्लेस किया गया था टेम्पल्स को। The temples also had huge gateways called Gopurams, यानी कि जो टेम्पल्स था उसका एक ह्यूज यानी कि बड़ा सा गेटवेज होता था जो गोपुरम्स के नाम से जाना जाता था। The image of the deity was placed inside the inside the sanctum sanctum sanctorum, यानी कि जो देवता की जो इमेज होती थी वो किसके सैंक्ट्रम यानी कि एक एकांत कक्ष के अंदर रखी जाती थी, ठीक है। The best example of this temple are Thanju Thanjavur and the Gangaikonda Cholapuram Cholapuram. They were built by Rajaraja और राजेंद्र के द्वारा बनाए गए थे ये temple. They are the architectural marvels. The Cholas are also best known for their metal images and stone sculptures के उससे भी जो चोलास थे वो जाने जाते थे। However, the South Indian style of temples building is represented by the Pandyas temples who ruled between seventh to thirteenth century. यानी कि जो साउथ इंडिया का स्टाइल था टेम्पल्स बिल्डिंग करने का वो रिप्रेजेंट करता है, किसके द्वारा रिप्रेजेंट किया गया था? पांड्यास टेम्पल के द्वारा, जो कि रूल करते थे सेवन्थ और थर्टीन सेंचुरी के बीच में। The Meenakshi temple at Madurai built by the Pandyas rulers is known for its distinctive features. दो मीनाक्षी टेम्पल बनवाया गया था मदुराई में, किसके द्वारा? पांड्याज रूलर्स के द्वारा, वो इसकी डिस्टिंक्शन फीचर्स के उससे जाना जाता था। पेज नंबर सिक्सटीन देखेंगे, यहाँ पे आपका नेक्स्ट टॉपिक आता है the Rathas and the shore temples of Mahabalipuram.
Two forms of temples are found in the south, the rock cut temples and the structural shrines. यानी कि जो दो प्रकार के टेम्पल्स थे, टू फॉर्म्स थी यहाँ पे टेम्पल्स की, south the rock cut temple और दूसरा structure, structural shrines, structural shrines, ठीक है। These shrines आल का जो, जो श्राइन्स थी वो राठास के नाम से जानी गई। The famous Rathas of Mahabalipuram were built by king Narasimha, Narasimhavarman ने उनको बनवाया था। ऑफ the Pallava dynasty के अंडर में। Each ratha was cut from a huge single massive block of stone, यानी कि एक जो राठास होते थे वो एक बड़े बड़े सिंगल मैसिव जो स्टोन थे ब्लॉक उनके उनमें मैस किए गए थे। At a little distance from it the shrine temple is situated, वहाँ से कुछ ही की दूरी पर डिस्टेंस पे श्रोन टेम्पल सिचुएटेड थे। It was built by Narasimhavarman two के द्वारा ये बनवाए गए थे, जिसका काल 690 एडी से 720 एडी तक था। Bricks and mortar were use to build this temple, bricks और मोर्टर का यूज हुआ था इस टेम्पल को बनाने में। आगे आता है बृहदेश्वरा टेम्पल जो तंजोर में था। This temple, this famous temple is dedicated Lord Shiva, ये लॉर्ड शिवा को, भगवान शिव को ये डेडिकेटेड था ये temple. It was built by the famous Chola ruler Raja Raja one के द्वारा ये बनवाया गया था। कब? 1011 एडी में। It is probably the biggest temple in South India का एक बहुत बड़ा टेम्पल है ये। The Brihadeshwara temple has a pyramidal tower which rises to a height, जिसकी हाइट कितनी है 190 फीट तक है। Comprises the 13 successive stories. The central shrine of the temple is built on a single block of stones and shrines depicting both gods and ordinary mortals and the carved of the walls. आगे आता है language and literature. The growth of many religion languages could be seen in the Chola period. जो अलग-अलग लैंग्वेजेस थी वो चोला पीरियड के अकॉर्डिंग, चोला पीरियड के अन-, दौरान आई थी। There was growth of Tamil, Telugu and Kannada. Many literary works were translated into these language. अनेकों जो लिटरेरी वर्क्स थे वो इन लैंग्वेज, लैंग्वेजेस में ट्रांस, ट्रांसलेटेड किए गए थे। New philosophies and bhakti. Many new religious sects arose in the this period. Shankaracharya was a famous religion teacher जो थे शंकराचार्य रिफॉर्मर, जिन्होंने जब क्या किया था, प्रीच किया था, यानी कि प्रवचन दिया था अद्वैता फिलोसफी के बारे में। जो रामानुज और Madhva were other religious reformers, इस टाइम के दूसरे रिलीजियस रिफॉर्मर्स थे कौन? रामानुज और Madhva. They preached the doctrine, they preached the doctrine of bhakti और कंप्लीट डिवोशन टू गॉड, यानी कि उन्होंने प्रेज्ड किया था, प्रवचन दिया था किसके बारे में? भक्ति के बारे में और कंप्लीट डिवोशन टू गॉड के बारे में। अब आपका एक्सरसाइज वर्क देखेंगे। यहाँ पे आपके एक्सरसाइज वर्क है। सबसे ए वाला क्वेश्चन आपका है, उसके आंसर आप लगाएँगे। नंबर वन में आएगा ए, टू में बी, थ्री में सी, फोर में बी और फाइव में भी बी। ट्रू फॉल्स करेंगे question number B. First three में यानी कि वन टू और थ्री तीनों में ट्रू आएगा, फोर्थ में फॉल्स, फिफ्थ में true. Answer number C is, इसकी स्टार्टिंग करेंगे there was a long battle को कंप्लीट कर देंगे by the historians. Second answer Gujjars came to India, इसको एंड करेंगे फिफ्थ सेंचुरी एडी और उसके बाद लिखेंगे द प्रतिहाराज वर और उसको एंड कर देंगे नन एज गुज्जर, गुज्जर प्रतिहाराज। ये सेकंड का ही आंसर है दोनों। थर्ड में आ जाएगा चाहमन्स वर लेटर, उसको एंड कर देंगे इलेवेंथ सेंचुरी एडी और उसके साथ ही पैराग्राफ शुरू करेंगे पृथ्वीराज चौहान थ्री, उसको एंड कर देंगे the age of fourteen. Fourth is as a mark of his victory Gangaikonda, इसको एंड करेंगे Gangaikonda conqueror of Ganga. Number fifth is the famous Rathas of Mahabalipuram, इसको एंड कर देंगे massive block of stone. Answer number D Shahabuddin Mohammad Ghori, complete करेंगे जनरल कुतुबुद्दीन ऐबक। सेकंड आ जाएगा राज राजा चोला मैन आ फेमस, इसको कंप्लीट कर देंगे chariot as a present of Rajendra Chola. Answer number three the Chola rulers made great, complete करेंगे centres of craft production. And all the exercise work and question answer you have to do in your notebook and learn it. Okay.